नमस्कार, आज मैं आपको दो अंकीय संख्याओं के घन निकालने का एक बेहद शॉर्ट ट्रिक बताने जा रहा हूँ, जिससे बिल्कुल आसानी से आप दो अंकीय संख्याओं का घन निकाल पाएंगे। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि दो अंकीय संख्याओं का घन निकालते कैसे हैं, उसके बाद मैं ट्रिक बताऊंगा। तो एक उदाहरण मैं ले रहा हूं 11 का क्यूब यानी 11 का घन। तो इसका अर्थ यह है कि 11 गुना 11 गुना 11। तो हम कैसे निकालते हैं अभी, 11 गुना ये 11, तो ये एक से गुना करेंगे तो ये 11 हो गया, फिर एक से करेंगे तो ये 11। अब इसे जोड़ दे रहे हैं तो ये हो गया 121। फिर इसे 11 से करेंगे, एक से ये 121 और फिर यहाँ 121। अब इसे जोड़ देंगे तो 1 3 3 1। तो ये हमारा जो पारंपरिक तरीका है। अब मैं जो तरीका बना बता रहा हूं, मैं जो ट्रिक बता रहा हूं उसे देखिए। 11 का क्यूब, तो यहां इकाई में एक है, इसका क्यूब कर देते हैं, इसका घन, तो एक गुना एक गुना एक, ये हो गया एक। अब इसको क्या करते हैं, ये जो 11 है तो यहाँ गुना करते हैं, एक गुना माने ये दहाई गुना इकाई गुना ये जो ऊपर में घन है ये तीन, तो ये तीन हो गया। अब इस हम क्या करते हैं कि ये जो हमारा आया तीन, तो ग्यारह तिहाई तैंतीस गुना कर देते हैं, तो ये लिख देते हैं। उसके बाद ये तैंतीस हमने लिख दिया, ठीक है। अब इस एक का जो दहाई है उसका क्यूब कर देते हैं तो आ गया एक। तो ये देखिए ये एक हज़ार तीन सौ इकतीस आ गया। यहाँ भी हमने पारंपरिक तरीके से जो निकाला था वो आराम से आ गया। अब एक और देखते हैं और आपको समझ में आएगा, इस ट्रिक को समझने में सहायता मिलेगी। बारह का क्यूब, तो अब मैं लिख ना रहा हूं, मैं डायरेक्ट कर रहा हूं। दो का क्यूब करेंगे पहले इकाई का, आठ हो गया। अब क्या कहेंगे, एक गुना दो गुना तीन, तो ये एक गुना दो गुना तीन हो गया। चलिए लिख भी देते हैं, एक गुना दो गुना तीन, तो कितना हो गया छः, तो बारह छक बहत्तर। अब इस दहाई एक का हम क्यूब कर देंगे तो आ जाएगा एक। देखिए एक हज़ार सात सौ अट्ठाईस। आप इस जो तरीका है उससे क्यूब करके और इससे मिलान करें, ये सही है या नहीं। एक और उदाहरण लेता हूं तेरह का। चलिए, तो यहां तीन का क्यूब करेंगे तो ये हो जाता है सत्ताईस, तीन का क्यूब करेंगे तो सत्ताईस, तो सत्ताईस का सात हमने लिखा, दो को हमने रखा हासिल में। अब <clears throat> एक गुना तीन गुना तीन यानी नौ हो गया, तो तेरह नमा एक सौ सत्रह, और इसमें जो हासिल था इसे जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा एक सौ उन्नीस। इसका जो उन्नीस है ये यहां लिख दे रहे हैं। अब ये हासिल हो गया, ये एक हासिल हो गया। अब एक का क्यूब करते हैं तो एक आया और ये हासिल जोड़ दिए तो ये हो गया दो, तो ये हो गया दो हजार एक सौ संतानवे। और एक उदाहरण दे क्या, चलिए एक और उदाहरण देते हैं। आ, ये 21 का करते हैं, 21 का क्यूब। तो यहां देखिए एक का क्यूब करेंगे तो एक हो गया, ये तो हो गया क्लियर। अब दो एक दो और तिया छः, तो 21 को हम 6 से गुना कर देते हैं, 21 गुना छः, छः का छः, छः दूनी बारह, तो इसका जो 26 है इसको यहां लिख दे रहे हैं, और ये एक है ये कहां चला गया, हासिल में। तो दो का क्यूब करेंगे आठ और ये एक जोड़ देंगे तो नौ। यहां हमें लिखने की जरूरत पड़ी इसलिए कि आपको समझाना है, आपको लिखने की आवश्यकता नहीं है, आप डायरेक्ट इसको करते चले जाएंगे। तो अब आप क्या करें कि कुछ और संख्या लें और इस ट्रिक की प्रैक्टिस करें। जब आप प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप देखेंगे और जल्दी और जल्दी आप इसे कर पाएंगे। आपको अगर ये ट्रिक पसंद आया हो, ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इसे ज़रूर लाइक करें, और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे कृपया सब्सक्राइब भी कर लें, ताकि जो भी नई वीडियो बने उसका नोटिफिकेशन आपको चला जाए। धन्यवाद।